नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल Dharm lok में। कैसे हैं आप सब, तो यह बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी हमेशा की तरह जरूर लिखें। तो चलिए दोस्तों, आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि कन्या पूजन,कन्या पूजन की संपूर्ण विधि, कन्याएं नहीं मिलती है तो कन्या पूजन कैसे करें, कन्या मिल जाती हो तो कन्या पूजन कैसे करनी चाहिए, किन किन बातों का ध्यान रखनी चाहिए जो हमारे द्वारा गलती नहीं होनी चाहिए। बहुत सारी महत्वपूर्ण बातें आज हम इस वीडियो में जानेंगे, तो आप लोग बने रहिए मेरे साथ चैनल पर। अगर आपको वीडियो में दी गई जानकारी पसंद आती है तो प्लीज आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि मेरे वीडियो के नए नोटिफिकेशन आप सभी के पास सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए शुरू करते हैं और सभी महत्वपूर्ण बातें जान लेते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आपको बता दूं, आपको कन्या पूजन शुक्रवार के दिन ही करनी है। जो लोग दो दिन का व्रत रखे हैं वो भी कर सकते हैं, जो दस नौ दिनों का व्रत रखे हैं वो भी कन्या पूजन ग्यारह को ही करेंगे, और जिसने व्रत नहीं रखा है फिर भी कन्या पूजन करना चाहते हैं वो भी करें। लेकिन जो अष्टमी को करना चाहते हैं, जो सप्तमी को करना चाहते हैं, वो अपने घर की परंपरा को जरूर देख लेंगे, क्योंकि हर घर के नियम अलग हैं। कुछ लोग अष्टमी को भी करते हैं, कुछ लोग सप्तमी को भी करते हैं, लेकिन नवमी को ही कन्या पूजन करनी चाहिए। बाकी आप अपने घर का नियम देख लीजिएगा दोस्तों। अब अगला कार्य आपको क्या करना है कि देखिए, दस साल तक की कन्याओं का हमें पाप पूजने चाहिए, तो आप एक दिन पहले ही निमंत्रण वगैरह हमें दे देना चाहिए। और रही बात शुभ मुहूर्त की, आप लोग पूछते हैं कि कन्या पूजन का शुभ मुहूर्त कैसे होगा, तो देखिए, कन्या पूजन सुबह पूजा पाठ, हवन, आरती करते करते समय हो जाता है, और खीर पूरी बनाते हैं, हलवा बनाते हैं, चने का प्रसाद बनाते हैं, माता को पहले भोग लगाते हैं, उसके बाद पूजा पाठ संपूर्ण करने के बाद जो है शुभ मुहूर्त, ये सभी कार्य करने में लगभग दस से ग्यारह बज ही जाता है। बहुत जल्दी करेंगे तो साढ़े नौ नौ बज जाता है, क्योंकि जल्दी में तो हम नहीं कर पाते हैं। हवन करने में भी समय लगता है, आरती करने में, घर में पूजा पाठ करने में समय लग जाता है। तो आप जो है, जब भी कन्याएं आपको मिल जाती है तभी आप लोग कन्या पूजन कर सकते हैं। नवमी के दिन पूरे दिन लोग कन्या पूजन करते हैं, क्योंकि उस दिन कन्याओं का बहुत अधिक जरूरत रहती है। सभी लोग कन्या पूजन करते हैं और सभी चाहते हैं कि जल्दी ही करें। बहुत लोग उस दिन व्रत खोलते हैं, तो जो दस को व्रत रखेंगे उस दिन व्रत भी खोलते।
हैं कन्याओं का पाव पूछकर, तो आप देख लीजिएगा अगर जो लोग चाहे कन्या पूजन कर सकते हैं, कन्याओं का अभाव हो जाता है, कोई इधर बुलाता है, कोई इधर बुलाता है, तो आप सुबह में करें या आप लोग जैसे अष्टमी तिथि समाप्त हो जा रही है तो नवमी में भी कर सकते हैं। बारह बजे साढ़े बारह के बाद नवमी तिथि भी लग जा रही है, उसके बाद से नौ कन्या को हम प्रसाद खिलाते हैं, साथ में एक भैरव जी को खिलाते हैं, कन्याओं का पाव धोते हैं, उन्हें महावर लगाते हैं, बिंदी मतलब तिलक लगाते हैं, टीका लगाते हैं और उनको आसन पर बैठाकर हम नौ कन्या खिलाते हैं। और आप लोग पूछेंगे कि गुरुजी उपहार में क्या देंगे, तो मैं आपको बता दूं तो जो आपका सामर्थ्य हो आप लोग दे सकते हैं। कुछ लोग जैसे प्लेट वगैरह स्टील का देते हैं, कुछ लोग पत्तल मतलब ये जो पेपर के पत्तल जो आते हैं, प्लेट आते हैं, उसमें भी खिलाते हैं और कुछ लोग जैसे थाली में भी खिलाते हैं, तो अपने अपने तरीके से लोग खिलाते हैं। एक चीज आप लोग ध्यान रखिएगा, पूरी हलवा और चने का प्रसाद वगैरह तो हम खिलाते ही हैं, लेकिन सेब और केला आप लोग सभी कन्याओं के लिए जरूर रखिएगा, नौ कन्याओं के लिए, और एक भैरव जी खिलाते हैं, अगर मिल जाए तो छोटा बच्चा दस साल से नीचे तक की कन्याओं को खिलाने चाहिए, ज्यादा बड़ी कन्याओं को नहीं खिलाते, छोटी छोटी बच्चियों को खिलाया जाता है। तो आप लोग उनका पाव पूछ सकते हैं अच्छे से खिला पिलाकर, और जो है भैरव जी को भी पाव पूछ सकते हैं, और दक्षिणा आप अपने सामर्थ्य के अनुसार दीजिएगा जितना आपसे बन पाता है, कोई जबरदस्ती नहीं है, अधिक भी दे सकते हैं, कम भी दे सकते हैं, और उपहार में आप यथाशक्ति तथा भक्ति जो चाहे दे सकते हैं। उसके बाद से लेकिन फल एक जरूर देनी चाहिए। कन्याएं जब जाती हैं तो केला दे दीजिए या सेब दे दीजिए या दोनों दे सकते हैं, और उसके बाद से उन्हें प्रसन्न करनी है, दक्षिणा से वो ज्यादा प्रसन्न होती हैं, इकट्ठा करती रहती हैं, छोटे छोटे बैग लेकर लड़कियां बच्चियां जो है खुश हो जाती हैं। तो यह सब देकर उनके हाथों में लास्ट में आखिरी में आप लोग फूल और अक्षत दे दीजिएगा जो व्रती है। वहां बैठ जाएंगे और बैठकर अपने ऊपर छिड़काव करवा लीजिएगा। और कन्या पूजन जो है नौ दिन जो व्रत रखते हैं उनके लिए कंपलसरी है, जो दो दिनों का रखते हैं या जो व्रत नहीं रखते नवरात्रि का केवल पूजा के हैं, वो लोग चाहे तो श्रद्धा से कन्या पूजन कर सकते हैं, लेकिन कोई नियम नहीं है कि आप दो दिन का व्रत रखे हैं तो आपको कंपलसरी है कन्या पूजन करनी है, ऐसा कुछ नहीं है। आप चाहे तो कर सकते हैं, आप चाहे तो नहीं कर सकते हैं, लेकिन नौ दिनों।
वालों का कंपलसरी है, एकदम अनिवार्य है कि आपको करनी है तो करनी है, जिस भी विधि से कीजिए। उसके बाद से कन्याओं के जाते ही जूठा पत्तल वगैरह आप लोग प्लेट वगैरह उठा सकते हैं, लेकिन वहां पर झाड़ू पोछा ना करें। कन्या को जाते ही आप लोग झाड़ू पोछा ना करें। सभी घर के परिवार मेंबर्स को पाव छू छू के कन्याओं को प्रणाम करनी चाहिए, आशीर्वाद लेनी चाहिए और उसके बाद से उन्हें खुशी से विदा करनी चाहिए। और जो व्रत है, अगर नवमी के दिन आप लोग व्रत खोलना जो लोग खोलते हैं, ऐसे तो दशमी को ही व्रत खोलना चाहिए। जो 9 दिनों का रखें तो आप लोग जिस दिन खिला पिलाकर आप लोग अपना व्रत खोल लीजिए। माता को प्रणाम करके जो भी गलती चूक है क्षमा मांग कर जो नवमी को खोलते हैं वो खोल लेंगे, ठीक है। ये आप देख लीजिएगा कि आपको व्रत कब खोलना है, क्योंकि हर घर के नियम अलग है। कोई अष्टमी को खोलता है व्रत, कोई नवमी को, कोई दशमी को, लेकिन दशमी को ही व्रत अपनी खोलनी चाहिए। 9 दिनों का अगर व्रत रखे हैं तब ये हो गया। तो शुभ मुहूर्त का भी चिंता आपको बता दी कि चिंता नहीं करनी है। और उसके बाद से हमें क्या करना है, कलश उस दिन आप लोग मत हिलाइए, अगले दिन हमें कलश हिलानी है। सूर्योदय कालीन तिथि में नवमी तिथि रहेगी दस बजकर अट्ठावन मिनट बजे से पहले हमें जैसे कलश हिला देनी है। और जो मान लीजिए नवमी के दिन किसी कारणवश कन्या पूजन 11 को नहीं कर पाते हैं तो आप 12 को भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। सुबह सुबह कर लीजिएगा। मान लीजिए कुछ ऐसा हो गया नहीं कर पाए तो आप लोग 12 को भी कर सकते हैं। दशमी लग जा रही है दस बजकर अट्ठावन मिनट बजे के बाद तो ये हो गया कन्या पूजन के नियम आपको बता दिए। और वहां का जो जगह है, एक घंटे डेढ़ घंटे के बाद हमें पोछा लगानी चाहिए। उसके आगे आप क्या कीजिएगा, जिनको कन्याएं नहीं मिलती उन्हें क्या करनी है, आप नौ कन्या का मूल्य निकालकर आप ले जाकर दान पेटी में, दान पेटी में जाकर दान कर दीजिए। जो शहरों में रहते हैं कन्याएं नहीं मिलती हैं, मान लीजिए जो विदेशों में भी रहते हैं, कहते हैं कि यहाँ पर कन्या नहीं मिलती है तो हम क्या करें, तो आप 9 कन्या का मूल्य निकालकर एक भैरव जी का और आप दान पेटी में किसी भी मंदिर में डाल सकते हैं। माता के नाम से प्रार्थना कर लीजिए, क्षमा मांग लीजिए। दूसरा नियम क्या है कि 2-4 कन्या है तो उनके ही 9 प्रसाद सजाकर उनका ही मुंह झूठ करवा दीजिए, मतलब झूठा करवा दीजिए। और उसके बाद से उनको जैसे उनके घर परिवार के लोगों को भी आप लोगों को प्रसाद भेज सकते हैं।
दे सकते हैं या घर में एक ही कन्या है तो नौ कन्याओं का दक्षिणा जोड़कर उसको दे दीजिए। मान लीजिए आपकी एक बेटी है या आपके मतलब परिवार में दो चार लड़कियां हैं तो उन्हीं को वस्त्र वगैरह देकर प्रणाम कर लीजिए। नौ कन्या का जोड़कर मूल्य दे दीजिए, दो कन्याओं में बांट दीजिए, डिवाइड कर दीजिए, भैरव जी का भी दे दीजिए, उन्हीं लोगों को दे दीजिए और देकर प्रणाम कर लीजिए और नौ प्रसाद लगाकर उनका मुंह जूठा करवा दीजिए और वो प्रसाद आप लोग बाद में उन्हीं को दे सकते, वो खा सकते हैं। तीसरा उपाय क्या है कि गाय को भी आप नौ जगह पूरी, हलवा, खीर जो भी बनाई है ले जाकर गौशाला में भी आप लोग खिला सकते हैं या अपनी गाय को भी आप लोग खिला सकते हैं। चौथा उपाय क्या है कि आप मिठाई का डब्बा पैक करवा लीजिए या पूरी हलवा और किसी भी मंदिर में कन्याएं मिल जाती हैं। उस दिन कन्या पूजा होता है, बड़े बड़े शहरों में दिल्ली वगैरह में तो मिल जाती हैं, आप ले जाकर और कन्याओं को बांट सकते हैं, नौ कन्या को दे सकते हैं, भैरव जी मिल जाते हैं तो उनको भी दे दीजिए। तो इस प्रकार से जिनको कन्या नहीं मिलती है कन्या पूजन कीजिएगा और पैसा वाला सबसे आसान है, सबसे इजी है। आप लोग इस प्रकार से कन्या पूजन जैसे नौ कन्याओं का दक्षिणा निकालकर दान पेटी में डाल दीजिएगा, आपका कन्या पूजन हो जाएगा और प्रणाम कर लीजिएगा। किसी भी लड़की को अपना पैर छूकर प्रणाम कर लीजिएगा और कुछ दक्षिणा उसको भी दे सकते हैं। सारी बातें क्लियर हो गई कन्या पूजन से संबंधित। तो 11 अक्टूबर दिन शुक्रवार को हमें कन्या पूजन करनी है। अगर अष्टमी का व्रत रखें आप लोग तो भी आप लोग कीजिएगा, नहीं रखे हैं तो भी कन्या पूजन कर सकते हैं। जो 10 को भी रख लिए हैं व्रत वह भी उसी दिन करें। 10 अक्टूबर को जो लोग व्रत रख लिए हैं सभी बातें समझा दी। और दोस्तों अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि आपके एक छोटी सी लाइक से हमें बहुत अधिक हिम्मत और प्रेरणा मिलती है। जरूर कीजिएगा। और कन्या पूजन के संपूर्ण नियम मैंने आपको बता दी। तो दान का लेकर आप लोग पूछे थे कि गुरुजी कन्याओं को क्या देना चाहिए, तो आप अपने सामर्थ्य के अनुसार महंगी चीज भी दे सकती हैं, कम प्राइस की भी चीज दे सकती हैं। आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है। ऐसा नहीं कि गुरुजी बता दे इतना काफी है, आप नहीं दे पाए या उससे भी अधिक का देना चाहते हैं तो आप लोग देख लीजिएगा उसके अनुसार और कुछ दे या ना दे। एक एक चुनरी जय माता दी लिखा हुआ उनके सर में हमें बांध देनी चाहिए, पट्टी जैसा मिलता है। और आप जो है जयकारा लगवा लीजिए पाव पूछ कर। तो दोस्तों फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए और जहां कहीं भी रहिए खूब खुश रहिए। धन्यवाद।